तो गाइस इस टॉपिक पे मैंने अल्रेडी मुंबा इंडियन संड रॉयल चलेंजिस बैंग लोड के उपर वीडियो बना दिया है तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ये वीडियो देखने के बाद आप उन वी तो गाइस शुरूगात करते हैं उन प्लेयर से जिनको आई पेल 2021 ऑक्षन के पहले चैनेज उबर किंग्स की टीम रिलीज करेगी तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है केम आसिफ का केम आसिफ को लास्ट टाइम 2018 में मौका मिला था दो मैच्चस उन्होंने खेले थे वहाँ पे भी उनका परफॉर्मेंस इतना जादा कुछ खास नहीं था विकेट्स जरूर मिले थे लेकिन एकॉनमी बहुत जादा खराब था इनका और 2019 में मौका नहीं मिला 2020 में मौका नहीं मिला जबकि 2020 में चेनेज ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था फिर भी इनको को एक भी मौका नहीं मिला मतलब इनोंने क्यंऽ कर सकते हो और साइध मुस्ताकली Champions को टार्गेट कर सकते हो इंडियन यंग्स्टर पेसर आजैसे टी deny ट राजन हो गए हम किए हाइदराबाद ने उनका रील टैलेन पहसा ना और अभीं हम देख सकते वह कितना अच्छा उन्होंने परफॉर्म किया उस्टेलिया वसेज इंडिया के माचेस में तो ऐसे किसी गेंदबाज को आप टार्गेट कर सकते हो इसके बाद इस लिस्ट में दूसरा नाम है मुल्ली विजय का मुल्ली विजय को IPL 2020 में 3 मैचेस मिले जहाँ पर उन्होंने 32 रन बनाया विद दे स्ट्राइक रेट ऑफ 74.41 बहुत खराब स्ट्राइक रेट है 80 से भी कमका है मुझे नहीं लगता अगले सीजन में चैने सूबर किंग्स की टीम मुल्ली विजय को रिटेन करेगी इसके बाद तीसरे प्लेयर है केदार जादो केदार जादो को IPL 2020 में 5 मौके मिले जहाँ पर उन्होंने 62 रन बनाया विद दे स्ट्राइक रेट ऑफ 93.93 अल्रेडी मैं बोल चुका हूँ अगर आप लोगर और और में बल्ले बाजी करते हो और आपका स्ट्राइक डेट 100 से कम है देन यू डॉन डिजर्व और IPL 2020 में बहुत चारे ऐसे मैचेस थे जहाँ पे चेने सूबर किंग्स केदार जादो के धीरे खिलने के कारण हारी तो फोर से और IPL 2021 में चेने सूबर किंग्स की टीम केदार जादो को रिलीज करेगी इसके बाद अगले खिलारी है कर्ण सर्मा कर्ण सर्मा को मैं परफॉमेंस के बेसेश पर रिलीज करूँ गहीं उनका परफॉमेंस इतना ज्यादा खास नहीं रहा जितना मैंने एक्सपेक किया था दूसरा रिजन रहेगा चेने के बास अल्रेडी बहुत शारे Spinners हैं आप इंडियन पेसर को target करो इंडियन पेसर को खड़ी दो जो साहिद मुस्तागली trophy में अच्छा perform करेंगे तो दो एक प्रिस के बाद अच्छे इंडियन पेसर को target करो उसके लिए आपको playoffs को release करना पड़ेगा तो यही मुझे जीजर लगता है कि कर्ण सर्मा को रिलीस करेगी चेने की टीम अल्रेडी इंके पास बहुत चारे स्पिनर्स है तो एक स्पिनर चला भी जाता है तो इतना जादा फर्क नहीं पड़ेगा इसके बाद अगले खिलारी है मोनु कुमार मोनु कुमार को IPL 2020 में एक मौका मिला जहां पर उनको विकेट तो नहीं मिला उनकी एकॉनमी दसकी थी अब देखो एक मैच के परफॉर्मेंस हैं किसी प्लियर को जज नहीं कर सकते हैं लेकिन चेने के स्कॉर्ड में अल्रेडी बहुत चारे प्लियर्स हैं तो 23 ले लो और हरबजन सिंग राइना को हटा दोगे तो 21 हो जाएगा लेकिन ऐसे ये टोटल मिला के देखो तो 24 प्लियर्स थे तो चेने ही अपना स्लोट जो है उसको यूटिलाइस करती है मैक्सिमम प्लियर्स रखने का ट्राई करती है तो चेने के पास ज़्यादा स्लोट्स रहेंगे नहीं ऑक्सन में इसी के कारण उनको प्लियर्स को रिलीस करना पड़ेगा तो मोनु कुमार को मेरे इसाब से चेने की टीम रिलीस करेगी इसके बाद अगले खिलारी हैं लुंगी नगीडी देखो एक ही ऐसा Overseas Player मुझे दिखा चेने के स्कौर्ड में जिसको चेने की रिलीस करेगी हेजल वुड और लुंगी नगीडी के बीच में मैं कन्फ्यूज था लेकिन अभी जॉस हेजल वुड बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं मेरे इसाब से उनी के साथ जाएगा चेने सुपर किंग्स और लुंगी नगीडी को रिलीस करेगा इसके बाद मैं आपको आइपेल 2021 और चेने सुपर किंग्स की स्कौर्ड दिखा देता हूं तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है चैने सूपर किंग्स के कप्तान MS धोनी का इसके बाद नरायन जगदेशन, रूतुराज गाइकवार, रबिन जडेजा, जॉस, हेजल वुड, प्यूस चावला, अमबाती रायूडू, सुरेस रायना मैं आपको बता दू, CSK के मैनेज करेंगे, इसके बाद हरबाजन सिंग, हरबाजन सिंग को लेकर ऐसा कोई confirmation नहीं है, लेकिन अगर सुरेस रायना को करोगे तो फिर हरबाजन सिंग को भी करना पड़ेगा, दोनों का एक ही रीजन था, प्रस्नल रीजन के कारण वो आइपल 2020 में नहीं खेलेते, तो यह unfair इस ओर, तो यह 17 प्लियर्स को चैने सुबर किंग्स आईपल 2021 ऑक्षन के पहले रीटेन करेगी, और यही 17 प्लियर्स चैने के स्कॉड में रहेंगे, बिफोर आईपल 2021 ऑक्षन, अभी चैने के स्कॉड में टोटल 23 प्लियर्स हैं, पहले 24 थे लेकिन वाट्सन ने रिटार् घरीज सकती है, आईपल 2021 के उक्षन में, और दो और Overseas Plays को खरीज सकती है, आईपल 2021 के उक्षन में, Overseas Slots 8 होते हैं, CSK के पास अल्रेडी 6 प्लियर्स हैं, सेन वाट्सन जिनोंने एक रिटार्मेंट ले लिया और लुगी नगिडि जिनको CSK रिलीस करेगी, तो दो Overseas Sl आपको लिंक मिल जाएगा और अपको नेक्स वीडियो कौन सी टीम पर चाहिए और अभी के लिए बस ही थे लुडियो आपको यह अच्छी लगी होगी तो उच्छे कमें लिक कर बताई कैसे लगी अपको जाहिए लिग की आज बूट कि पिञे हैं तकि मैं जैसे अगक्ली व